हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूंगी आपसे इस वीडियो में कुछ ऐसे परमानेंट समर फ्लावरिंग प्लांट जिनको आप जुलाई अगस्त में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो ये वाले प्लांट आपके पास ज़रूर होने चाहिए। बहुत ही रफ टफ और सुपर हार्डी प्लांट हैं। तो कौन कौन से वो प्लांट है, ये सभी के सभी मेरे पास हैं और बहुत ही अच्छे से प्लांट फ्लावरिंग करते हैं और सभी के सभी परमानेंट भी हैं। तो सभी के नेम प्राइस इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूँगी, तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहला प्लांट देखिए, ये कोक्सकॉम प्लांट है। ये नर्सरी पर भी आपको मिल जाएगा और सीड से भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत से इसके पत्ते होते हैं और बाद में जब सर्दी का सीज़न आता है तब इसमें फूल भी आते हैं। दूसरा जो जुलाई अगस्त में आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो ये प्लांट जो है है परिजात का। और ये प्लांट जो है बहुत ही शुभ भी माना जाता है घर में लगाना और इसकी बहुत सारी मेडिसिनल वैल्यू भी होती हैं। और देखिए मेरा जो प्लांट है इसमें अभी फूल नहीं आ रहे क्योंकि अभी इसका फूलों का सीज़न नहीं है। इसका फूलों का सीज़न होता है अगस्त के बाद में, जब थोड़ी सी जो मौसम ठंडक की तरफ से जाता है, गर्मी कम होती है, तब इसमें फूल आते हैं। इस समय आप इसको अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। सौ रुपये तक ये प्लांट या उससे थोड़ा सा कम भी मिल सकता है और परमानेंट है ये भी। तो जुलाई अगस्त में रेन लिली को भी अपने गार्डन में ऐड करने का बहुत ही अच्छा समय होता है क्योंकि इस समय इसका जो फ्लावरिंग का सीज़न होता है, रेनी सीज़न में रेन लिली बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है। इसमें कलर आपको बहुत सारे मिल जाते हैं। बल्ब के थ्रू ये प्लांट ग्रो होता है। इसके बल्ब भी आप इस समय लगा सकते हैं। या इस तरीके का नर्सरी पर आपको बना बनाया प्लांट भी मिल जाता है जिसमें फूल भी आ रहे होते हैं। तो जिस तरीके से भी आपको ये नर्सरी पर मिले तो इसको आप ऐड कर सकते हैं अपने गार्डन में। दो चार बल्ब ऐड कीजिए तो फिर ये प्लांट जो है अगले साल मल्टीप्लाई बहुत ज़्यादा होते हैं ये। तो नेक्स्ट प्लांट देखिए, ये है सावनी। इसका एक नाम सावनी होता है और दूसरा इसका नाम होता है प्राइड ऑफ इंडिया। इसमें भी आपको बहुत सारे कलर मिल जाते हैं। इस समय इसका भी जो है फ्लावरिंग का सीज़न है, बहुत ही अच्छे से इस समय ये प्लांट फ्लावरिंग करता है। बहुत ही लो मेंटेनेंस है, रफ टफ है, कोई ज़्यादा इसकी केयर नहीं करनी पड़ती है और ढेरों ये फूल देता है। इसका प्राइस पचास साठ नर्सरी पर रहता है, पचास साठ रुपये में ये मिल जाएगा। और ये कटिंग से भी लग जाता है, चाहे कटिंग से लगाएं चाहे नर्सरी से लेके लगाएं। तो इस समय इसको भी अपने गार्डन में ऐड करने का बिल्कुल सही टाइम है। इसको आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो। देखिए एक्सोरा भी एक परमानेंट प्लांट है जो आपको बहुत सारे डिफरेंट रंग में मिल जाता है। तो देखिए मेरे पास इसके रेड कलर के भी हैं और पिंक कलर के भी एक्सोरा के प्लांट मेरे पास हैं। तो ये भी देखिए इस समय अच्छी फ्लावरिंग कर रहे हैं। मैंने इनको रखा है पाँच छः घंटे की धूप में और बारिश भी इन पर पड़ती है क्योंकि ओपन एरिया में मैंने इनको रखा है। और देखिए इनमें बहुत ही अच्छे से कलियां बनी हुई हैं। ये भी प्लांट आपको सत्तर अस्सी से लेके सौ रुपये तक नर्सरी पर आसानी से मिल जाता है क्योंकि इसका भी इस समय फ्लावरिंग का सीज़न है और एक्सोरा हमेशा मिल जाता है नर्सरी पर। और ये भी जो है अच्छे से फ्लावरिंग करता है, परमानेंट रहता है, सर्दी में थोड़ा सा डॉर्मेंसी में रहता है मगर बना रहता है ये। तो देखिए अलमंडा का भी इस समय बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग का सीज़न है और जैसे ही बरसात का सीज़न आया तो मेरा जो प्लांट है ये लगा हुआ है ज़मीन में और पहले तो इसमें फूल नहीं आ रहे थे मगर जैसे ही जुलाई मंथ आया अच्छे से बारिशें होने लगी तो इसमें देखिए बहुत ही अच्छी ग्रोथ भी हुई और बहुत ही अच्छे से कलियाँ भी बनी हुई हैं और एक बंच में तीन चार जो है कलियाँ बनती हैं और इस तरीके से तीन चार जो है फूल खिलते हैं और जो फूल है वो काफ़ी लंबे समय तक प्लांट पे भी बने रहते हैं और देखिए बहुत ही खूबसूरत से मैरून कलर के इसके फूल हैं और इसको भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। मैंने ये एक डेढ़ साल पहले ऐड किया था, मुझे ये सत्तर रुपये का मिला था। तो इसमें एक बुश टाइप भी आती है जिसको आप गमले में लगा सकते हैं। मेरा प्लांट जो है ज़मीन में लगा हुआ है। तो देखिए हबिस्कस तो जो भी गार्डनिंग करता है तो उसके गार्डन में होता ही है, चाहे एक ही प्लांट क्या क्यों ना हो। तो देखिए जो हबिस्कस के प्लांट होते हैं देसी, तो देखिए वो भी डिफरेंट कलर में मिलते हैं, मगर ये देखिए ये हाइब्रिड हैं। तो जो भी आपको मिले तो हाँ, इनको भी आप अपने गार्डन में इस समय ऐड कर सकते हैं। ये तो लगभग पूरा साल ही फूल देते हैं जो हाइब्रिड होते हैं। मेरे पास जितने भी हाइब्रिड के प्लांट हैं हबिस्कस के, वो पूरा साल ही फूल देते हैं। कम ज़्यादा फूल हो सकते हैं, जो छोटे बड़े हो सकते हैं, मगर फूल इनमें आते रहते हैं। तो देखिए ये वाला तो मैंने कुछ महीने पहले ही ऐड किया है अपने गार्डन में, तो ये अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। हबिस्कस भी आप ले सकते हैं अपने गार्डन में इस समय लगाने के लिए। बरसात के सीज़न में अपने गार्डन में ऐड करने के लिए या जुलाई अगस्त में अपने गार्डन में ऐड करने के लिए वाइट फूलों के लिए आप जो है चांदनी का प्लांट भी लगा सकते हैं। चांदनी में आपको दो तीन टाइप मिल जाती हैं, डबल, सिंगल और इस तरीके से मिनी चांदनी। फूल सबके वाइट कलर के ही होते हैं, मगर छोटे बड़े साइज़ में या डबल जो या सिंगल पेटल में हो सकते हैं। इनका भी प्राइस पचास साठ ही रहता है नर्सरी पर। अडेनियम अगर आपके पास नहीं है तो इस समय आप इसको कटिंग से लगा सकते हैं, नर्सरी से प्लांट ले सकते हैं या सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। इस समय ये हर तरह से ग्रो हो जाता है। कटिंग इसकी इस समय बहुत ही आसानी से लग जाती है और नर्सरी पर प्लांट भी मिल जाते हैं। सिर्फ आपने इतना ध्यान रखना है कि इनको ज़्यादा पानी नहीं देना है। तो देखिए ये प्लांट है बहुत ही खूबसूरत सा, जो हमेशा फूलों से भरा हुआ रहता है और बहुत ही लो मेंटेनेंस है। पाँच छः घंटे की धूप में आप इसको रख सकते हैं, पूरे दिन की धूप में रखने की ज़रूरत नहीं होती है। और इसको बोलते हैं हमेलिया। ये इसकी जो है गमले वाली टाइप है, जो बुश टाइप होती है, छोटा ही प्लांट रहता है, बहुत सारे फूल एक साथ देता है। और देखिए हमेशा ये इसी तरह के तरीके से आपको फूलों से भरा हुआ प्लांट मिलेगा। मैंने इसको पिछले एक डेढ़ साल पहले अपने गार्डन में ऐड किया था, ये मुझे सौ रुपये का मिला था। देखिए अपराजिता का प्लांट मैंने देखिए ये गमले में लगाया हुआ और इसको मैंने काफ़ी इसकी पिंचिंग प्रूनिंग की है और इसको एक गोल गोल प्लांट बना दिया है और इसमें अभी बहुत सारी कलियां बनी हुई हैं। और देखिए ये वाला मेरा जो है बेलनुमा प्लांट है, तो अपराजिता को भी आप इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, सीड से ग्रो कर सकते हैं और नर्सरी प्लांट भी मिल जाते हैं, इसमें कलर भी आपको मिल जाएँगे और देखिए सिंगल और डबल पेटल में भी मिल जाते हैं। तो जैसे भी आपको मिले इसको अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो देखिए ये प्लांट है मधुकामिनी का। मधुकामिनी एक बहुत ही खूबसूरत सा परमानेंट समर फ्लावरिंग प्लांट होता है, जो सर्दी में थोड़ा सा डॉर्मेंसी में रहता है, मगर हरा भरा ये पूरा साल बना रहता है, इसके पत्ते भी नहीं झड़ते हैं। और इस समय तो इसका पूरा फूलों का सीज़न है, तो इसको आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। सौ रुपये तक ये मिल जाएगा नर्सरी पर। इसमें आपको एक ड्वार्फ टाइप मिल जाती है, इस तरीके से एक मिनी वाला मिल जाती है, मिनी जो कामनी का प्लांट होता है, और साथ में एक लंबी हाइट वाला मिल जाता है। तो जो भी आपको अच्छा लगे, जहाँ आपके बजट में फिट हो वो ले सकते हैं आप। और फूल सबके एक जैसे होते हैं होते हैं और बहुत सारे फूल इसमें खिलते हैं। और इनको भी पूरे दिन की धूप की ज़रूरत नहीं होती है, चार पाँच घंटे की धूप में आप इनको रख सकते हैं। तो ये अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं मधुकामिनी के प्लांट और बहुत ही अच्छी खुशबू इनके फूलों में होती है। तो अगर आप एक गार्डनर हैं, गार्डनिंग करते हैं तो मधुमालती का प्लांट आपके पास ज़रूर होना चाहिए। तीन कलर में इसके फूल खिलते हैं, वाइट, पिंक और रेड। और स्टार्टिंग में जब फूल खिलता है तो वो वाइट होता है, फिर जो शाम को वो पिंक हो जाता है और दूसरे दिन वो रेड हो जाता है। इस तरह का ये फ्लावरिंग प्लांट है और पूरी गर्मियाँ ये फूल देते हैं और इसमें बेलनुमा प्लांट भी मिलता है और गमले के लिए बुश टाइप भी मिलती है। तो देखिए जट्रोफा भी एक परमानेंट समर फ्लावरिंग प्लांट है। इसको आप इस समय कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। कटिंग से इजीली ये प्लांट ग्रो हो जाता है। और देखिए मेरे जो दो प्लांट इसमें लगे हैं, दोनों मैंने कटिंग से ग्रो किए हुए हैं और इसकी कटिंग कभी भी फेल नहीं होती है। मैंने देखिए ये प्लांट कटिंग से ही ग्रो किया है और मेरा एक मेन प्लांट जो है ज़मीन में लगा हुआ है। पूरा साल फूल लेने के लिए एक बहुत ही खूबसूरत सा प्लांट है जेट्रोफा, जिसको आप इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। देखिए टिकोमा, अगर आपको गमले के लिए कोई टाइप चाहिए तो ये टिकोमा की टाइप बहुत ही खूबसूरत है और रफ टफ है, हार्डी है। मार्च से लेके ये प्लांट जो है अक्टूबर नवंबर तक आपको फूल देता रहेगा, जब तक गार्डन में धूप आती रहेगी। तो इसको भी आप ऐड कर सकते हैं अपने गार्डन में। सौ रुपये तक इस समय ये नर्सरी पर आपको आसानी से मिल जाएगा। तो देखिए बोगनविलिया जो होता है आपको डिफरेंट कलर में मिल जाता है और ये भी प्लांट है लगभग पूरा साल ही फूल देता है। मेरे पास भी इसके पाँच छः प्लांट हैं डिफरेंट कलर में। तो देखिए जो भी आपको कलर अच्छा लगे तो इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। कटिंग भी आप इसकी ग्रो कर सकते हैं। नर्सरी पर आपको प्लांट जो है सत्तर अस्सी से लेके सौ रुपये तक आसानी से ये मिल जाता है डिफरेंट कलर में। अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो कनेर का प्लांट आपको ज़रूर लगाना चाहिए। पूरी गर्मियाँ ये प्लांट बहुत ही कम केयर में ढेरों फूल देता है और इसमें आपको हाइब्रिड देसी टाइप मिल जाती हैं और इसमें भी कलर आपको बहुत सारे मिलते हैं, पिंक, रेड, वाइट, येलो, तो हर तरह के कलर इसमें आपको मिल जाते हैं। बहुत ही रफ टफ पूरी धूप में फूल देने वाला प्लांट होता है। सिर्फ आप इसको अच्छी वेल ड्रेन मिट्टी में लगाइए और गर्मी के दिनों में डेली पानी दीजिए और टाइम टू टाइम फर्टिलाइज़र देते रहिए तो ये प्लांट आपको ढेरों फूल देता रहेगा और पूरा साल बना रहता है। इसके पत्ते भी बहुत ही कम झड़ते हैं, पूरा साल हरा भरा भी बना रहता है। नवंबर तक इसमें दिसंबर तक फूल आते हैं। तो बरसात का सीज़न है तो पेंटास भी इस समय बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है और फूल भी देता है। इसमें भी आपको एक ड्वार्फ टाइप जो आप देख रहे हैं, ये ड्वार्फ टाइप है, प्लांट छोटा ही रहता है। एक इसमें लंबी हाइट का प्लांट भी आता है। फूल सबके एक जैसे ही होते हैं, सिर्फ जो है प्लांट के हाइट का डिफरेंस होता है। इनका भी जो प्राइस है पचास साठ ही नर्सरी पर रहता है। प्लांट थोड़ा सा बड़ा होगा तो उसका प्राइस भी थोड़ा सा बड़ा हो सकता है। तो देखिए कलरफुल प्लांट अगर आपको चाहिए कोई जिसमें फूल भी खिलें और वो आपके गार्डन में परमानेंट भी बना रहे और कटिंग से भी लग जाए तो आप पर्पल हर्ट को लगा सकते हैं। परमानेंट प्लांट है, एक बार आपके गार्डन में आ गया तो कभी नहीं जाएगा। आप कटिंग लगा के आप इसके ढेरों प्लांट बना सकते हैं। तो इसको भी आप इस समय अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो ये प्लांट है गोम्फ्रीना। गोम्फ्रीना एक ऐसा प्लांट होता है जो आपको दो तीन कलर में मिल जाता है और इसके फूल जो है पूरा साल खिलते रहते हैं और पूरा साल फूल देने वाला ये प्लांट होता है। जब फूल खिलते हैं तो कई दिनों तक खिले रहते हैं, जब सूख जाते हैं तो उन्हीं से आपको जब हम उनको मिट्टी में डाल देते हैं तो उन्हीं से न्यू प्लांट भी मिल जाते हैं। तो इस तरीके से ये प्लांट पूरा साल हमारे गार्डन में बना रहता है। इस समय आप इसको बहुत ही सस्ते से प्लांट को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इसको बोलते हैं लोरोपेटलम अल्ट्रानेंथ्रा जो हेज प्लांट। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ प्लांट जिनको आप अपने गार्डन में इस समय आप अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो ऐड कर सकते हैं जुलाई अगस्त में। तो इस तरह के और भी बहुत सारे प्लांट होते हैं जो मैं आपसे कभी नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।